जयपुर के थाना Jaisinghpura Khor इलाके में क्राइम ब्रांच टीम ने बड़ी कार्रवाई की है। टीम ने इस दौरान दर्जनों लग्जरी कार, ट्रक और लाखों में नकदी बरामद की। इतना ही नहीं, टीम ने मौके पर मौजूद इकहत्तर आरोपियों को गिरफ्तार किया है। प्रदेश की राजधानी जयपुर में स्थित एक फार्म हाउस रिजॉर्ट में जयपुर पुलिस कमिश्नरेट ने बड़ी कार्रवाई की। पुलिस ने Jaisinghpura Khor इलाके में स्थित Farm House Saipura Bagh में कसीनो, डांस बार और जुआ सट्टा संचालन करने वालों के खिलाफ दबिश दी। इस दौरान पुलिस ने तेरह महिलाओं समेत इकहत्तर लोगों को पार्टी करते हुए हिरासत में लिया है। बता दें कि जयपुर में स्थित फार्म हाउस दो दिन पहले ही बुक किया गया था और यहां पर अय्याशी के सारे सामान मौजूद थे। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से नौ हुक्का, इक्कीस जोड़ी ताशपत्ती, सात टेबल, चवालीस अंग्रेजी शराब और छियासठ बियर की बोतल के साथ ही चौदह लग्जरी कार, एक ट्रक और तेईस लाख इकहत्तर हजार की नकदी बरामद की है। अति पुलिस आयुक्त प्रथम अजय पाल लांबा ने मामले की पूरी जानकारी दी और बताया कि पुलिस उपायुक्त पारिस देशमुख और अति पुलिस उपायुक्त श्रीमती सुलेश चौधरी के निर्देश पर सहायक पुलिस आयुक्त चिरंजी लाल मीणा और आयुक्तालय जयपुर के नेतृत्व में सीएसटी आयुक्तालय जयपुर की टीम का गठन किया गया है, जिसके बाद इस बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया गया। वहीं गिरफ्तार किए गए आरोपी से पूछताछ में खुलासा हुआ कि थाना मोती डूंगरी का रहने वाला नरेश मल्होत्रा अपने बेटे मनवेश के साथ मिलकर इस तरह के प्रोग्राम अरेंज करवाता है। इसके अलावा गिरफ्तार आरोपी मनीष शर्मा, जो मेरठ का रहने वाला है, जो देश के अलग अलग शहरों में इस तरह के इवेंट कराता रहता है। बता दें कि गिरफ्तार किए गए आरोपियों में सायपुरा बाग रिजॉर्ट के मैनेजर समेत हाई प्रोफाइल के लोग शामिल हैं। कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार हुए आरोपियों में बाहरी राज्य के रहने वाले लोग शामिल हैं, जिसमें अधिकांश तेलंगाना, हरियाणा, पंजाब, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और महाराष्ट्र के हैं। साथ ही आरोपियों में एक कर्नाटक पुलिस इंस्पेक्टर, एक बेंगलोर का तहसीलदार और एक कॉलेज प्रोफेसर भी शामिल है। जानकारी के मुताबिक जयपुर में पिछले कुछ साल से डांस बार का भी प्रचलन शुरू हुआ है, जिस पर पुलिस के नकेल कसने के बाद पैसे वालों के लिए कुछ दलाल इस प्रकार की पार्टी आयोजित करते हैं, जिसमें शराब और शबाब दोनों को परोसा जाता है। इसके बदले मोटी रकम वसूली जाती है, जिसके खिलाफ पुलिस समय समय पर कार्रवाई भी करती रहती है। Video desk Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।